हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Noor ka 🧐 Nazariya में। और आज हम नया दिन, नई शुरुआत और टॉपिक भी बिल्कुल नया। तो आज हम बात करने वाले हैं अपराजिता की ट्रांसप्लांटिंग के लिए। जी हाँ, ये वही अपराजिता है जो मुझे अभी गिफ्ट में मिली थी, छोटे से एक अमूल के आइसक्रीम बोल में। और एक मेरे पास पहले से थी जो मैंने गमले में लगा रखी है, और इसी गमले में हम इस अपराजिता को शिफ्ट कर देंगे। तो हमारे पास इस तरह से दो बेलें हो जाएंगी। और इसी में एक छोटा सा सूरजमुखी का बीज पड़ा हुआ तो वो निकल आया है। वो अभी छोटा सा प्लांट है, बाद में उसको अपन किसी और गमले में ट्रांसप्लांट कर देंगे। देखिए अभी इसमें स्पेस है, तो इधर ही हम एक छोटा सा होल बनाएंगे खुरपी की मदद से और उसमें अपराजिता को लगा देंगे। बस ध्यान रखना है तो कुछ बातों का कि अपन को इसको ट्रांसप्लांट करने के लिए पानी, खुरपी की ज़रूरत पड़ेगी। बाकी तो आप देख ही रहे हैं गमला और छोटा सा मेरा न्यू कटिंग वाला प्लांट। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं। इसमें एक होल बनाते हैं अपराजिता का प्लांट लगाने के लिए। ये एक वाइन होती है, हालांकि इसको सपोर्ट की ज़रूरत होगी, बाद में अपन इसमें एक ट्रेलिस फिट कर देंगे या फिर किसी मॉस स्टिक की मदद से इसको बांध देंगे तो ये अच्छे से ग्रोथ करेगी। ये ब्लू कलर की सिंगल पेटल अपराजिता है। इसको बस वेल ड्रेन सॉइल में कम पानी के साथ इजीली चल जाती है। और ये इसके फूल एडिबल होते हैं। इसको अपराजिता भी कहते हैं, शंखपुष्पी भी कहते हैं। तो ये एक मेडिसिनल प्लांट भी होता है। इसके फूल एडिबल होते हैं, उसका यूज़ फूड कलर के लिए भी किया जाता है। अपराजिता के फूल वेजिटेबल कलर में आते हैं। देखिए तो मैंने पानी भी ले लिया है एक मग में, बस शुरुआत करने वाले हैं तो इसको ट्रांसप्लांट करने के लिए। इसी तरह आप भी अपना प्लांट ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। और इसमें थोड़ी सी खाद की ज़रूरत पड़ेगी जो अपन अभी नहीं मिलाएंगे, बाद में मिलाएंगे, क्योंकि थोड़ा सा प्लांट स्टेबल हो जाएगा तो फिर उसमें खाद देंगे तो उसकी ज-, रूट सिस्टम अच्छे से बढ़ेगा। जबकि अभी दे देंगे तो प्लांट शॉक में भी आ सकता है। और हमें कोशिश करना है कि बिल्कुल भी प्लांट डैमेज ना हो। तो देखिए मैंने खुरपी ले ली है और यहाँ अपन एक होल बनाएंगे। तो फिर मिलते हैं एक होल बनाने के बाद। इस जी फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने इसमें एक छोटा सा गड्ढा कर लिया है। अब हम अपने प्लांट्स को निकालने वाले हैं।
तो बस आपको ध्यान रखना है कि आप जो भी प्लांट ट्रांसप्लांट कर रही हैं उसकी रूट सिस्टम डैमेज ना हो, उसका जो रूट बॉल है वो बहुत अच्छे से आसानी से निकल आए, वो टूट ना पाए, क्योंकि उसमें बहुत छोटी छोटी सी सफ़ेद कलर की नई नई जड़ें बनी हुई होती हैं। अगर वो टूट जाता है तो फिर प्लांट ट्रांसप्लांटिंग शॉक में आ जाता है, जबकि अपन इसको बिना epsom salt के ट्रांसप्लांट कर रहे हैं। ये देखिए, मैंने पूरा पलटा के उसको आसानी से हाथ में ले लिया। जब भी प्लांट ट्रांसप्लांट करना हो तो उसके एक दिन पहले से ही उसमें पानी डालना बंद कर दें। ये देखिए, ये कटिंग से ग्रो प्लांट है और इसका रूट सिस्टम कितना अच्छा बना हुआ है, बिल्कुल नई नई जड़ें आई हुई हैं, सफ़ेद सफ़ेद सी आप जो मेरे हाथ में ये देख रहे हैं। बस अब इसको ज़्यादा टूटने नहीं देना है अपन को, ऐसा सीधा ही इसमें स्टेबल कर देना है। जी ये देखिए, मैंने इसको आराम से रख दिया। अब इसकी आसपास की मिट्टी को सपोर्ट देते हुए तने को एक साथ कर लेंगे धीरे धीरे से। मैं आसपास की मिट्टी इसके स्टेम के आसपास कर दूंगी और इसको सीधा कर दूंगी बिल्कुल एक सा, ताकि दोनों प्लांट अलग-अलग रहें और उनको हवा मिलती रहे। एक दूसरे में ये देखिए उलझ गए हैं, तो इनको मैं आसानी से अलग-अलग कर दूंगी। ये देखिए सारे प्लांट अलग-अलग हो चुके हैं। अब मैं इसमें पानी डालूंगी, जिससे कि जो भी एयर पॉकेट्स हों या मिट्टी में लम्स वगैरह हों तो वो मिट जाएं, क्योंकि ये सब चीज़ें रूट सिस्टम को बहुत अफेक्ट करती हैं। तो आप ये भी कर सकते हैं कि पानी में फंजीसाइड मिलाकर भी दे सकते हैं। मैं इसलिए नहीं दे रही हूँ, मेरी मिट्टी में पहले से ही फंजीसाइड मिला हुआ है। ये देखिए मेरे सारे प्लांट अलग-अलग हो गए। इसमें दो वाइन अपराजिता की हो गई ब्लू कलर की, और एक सूरजमुखी का छोटा सा सीडलिंग तैयार है, जो अपन बाद में इसी तरह से किसी और gamle m transplant कर देंगे। तो देखिए ये हमारा प्लांट लग चुका है और बस अब हम इसमें पानी डालेंगे। ये पानी बिना फंजीसाइड के, आप चाहें तो फंजीसाइड डाल सकते हैं, पर ये मैंने अभी न्यू ही मिट्टी बनाई है, ज़्यादा दिन हुए नहीं है, क्योंकि मैंने जो पहली वाली इसमें वाइन लगी हुई है वो ट्रांसप्लांट करते समय मिट्टी बिल्कुल न्यू तैयार की थी। और आपने देखी मेरी मिट्टी कितनी भुरभुरी है। बस इसी तरह मैंने ये पानी डाल दिया, इससे सारे लम्स और एयर पॉकेट्स समाप्त हो जाएंगे। फिर पंद्रह दिन के बाद इसमें हम लिक्विड या सॉलिड खाद देना शुरू करेंगे, जिससे कि इससे इसकी ग्रोथ बेहतर हो। और जब इसमें फूल आएंगे तो आपके साथ शेयर किया जाएगा। तो आप बताइए आपको ये ट्रांसप्लांटिंग कैसी लगी।
और सजेस्ट करिए कि और कौन सी वीडियो आप मेरे देखना चाहते हैं, किस किस टॉपिक पर कमेंट बॉक्स में। तो इसी के साथ आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें मेरे वीडियो को। अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे लगते हो तो प्लीज़ सपोर्ट मी। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ नए टॉपिक में। Thank you.